हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हम WordPress के लिए लोकल होस्ट, ठीक है, यानी कि लोकल सेटअप हम किस प्रकार से इंस्टॉल करेंगे अपने लैपटॉप में या फिर अपने कंप्यूटर में, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों लोकल होस्ट की हमें क्यों जरूरत पड़ती है वही वीडियो में सबसे पहले मैं आपको शुरू में बताना चाहूँगा, ठीक है। दोस्तों जो लोग शुरू में सीखना चाहते हैं WordPress पर ब्लॉग बनाना वगैरह, ठीक है, या फिर वेबसाइट बनाना वगैरह सीखना चाहते हैं, तो उनके लिए दोस्तों ये बहुत ही फायदेमंद होता है। तो इसलिए हम यहाँ पर लोकल होस्ट का हम पहले यूज़ करेंगे, ठीक है। आप डायरेक्टली इसका आप जो होस्टिंग प्लान वगैरह होता है WordPress का उसे आप बाय ना करें, ठीक है। आप चाहे तो बाय कर सकते हैं अगर आप प्रो हो उसमें तो। अगर आप यहाँ पर शुरू में सीखना चाहते हैं, मल्टीपल आप यहाँ पर फाइल्स वगैरह बनाना चाहते हैं, मल्टीपल आप यहाँ पर ब्लॉग वगैरह वेबसाइट वगैरह बनाना चाहते हैं, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बाद में एक बार आपको एक बार इसमें सब कुछ समझ में आ गया तो बाद में आप, आप कोई प्लान वगैरह परचेस करके उसमें आपको इसे आप मूव कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पर बात करेंगे कि हमें किस प्रकार से जो अपना जो लोकल होस्ट जो सेटअप है दोस्तों उस किस प्रकार से हमें बनाना है, यहाँ पर किस प्रकार इसे इंस्टॉल करना है, कौन कौन सी फाइल्स वगैरह डाउनलोड करनी है, तो वो हम शुरू में देखने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पर दो फाइल्स है, एक है xampp और दूसरा दोस्तों यहाँ पर WordPress का फाइल, ठीक है। तो xampp क्या होता है दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको इसके बारे में बताना चाहूंगा। दोस्तों xampp वो वो फाइल होती है, ठीक है, जो जो हमारा डेटाबेस क्रिएट करने का काम करती है, ठीक है। और दोस्तों हम डेटाबेस किसमें क्रिएट करते हैं, जो हमारा होस्टिंग होता है, जो हमारा सर्वर होता है, उसे हम क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो आप बोलेंगे सर हमारे पास तो होस्टिंग नहीं है, फिर हम किस प्रकार से काम करेंगे? तो जी हाँ दोस्तों, ये वही xampp है दोस्तों जिस जो हमारा डेटाबेस यानी कि हमारा होस्टिंग का काम करेगा, ठीक है। तो इसे आप अगर इंस्टॉल नहीं करेंगे तो आपका WordPress काम नहीं करेगा, आप इसे सीख नहीं पाएंगे, आप इस पर फाइल्स वगैरह, आप यहाँ पर वेबसाइट वगैरह, ब्लॉग वगैरह आप इसे रन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर xampp डाउनलोड करना है और xampp को हमें इंस्टॉल करना है। xampp में दोस्तों हमें यहाँ पर परमिशन देनी होती है, ठीक है, उसे शुरू करना होता है कि हम इसमें ये ये कर रहे हैं, ठीक है। तो ये होता है दोस्तों हमारा होस्टिंग, ठीक है। तो इसे हम बोलते हैं सर्वर। तो ये दोस्तों हमारा लोकल होस्ट यानी कि लोकल सर्वर है हमारा, ठीक है। तो इसके अलावा ये रन नहीं होगा, ठीक है। और ये है दोस्तों हमारा WordPress, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर हमें सबसे पहले क्या करना है, आपका जो भी आपके फोन में सॉरी जो भी आपके लैपटॉप में जो भी ड्राइव्स है, ठीक है, ए बी सी डी, ठीक है, जो भी होंगे उसमें आप इसे आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा, ठीक है। तो किस प्रकार इसको इंस्टॉल करना है हम आगे जानने वाले, लेकिन शुरू में दोस्तों मैं इसके बारे में आपको कुछ जानकारी देना चाहता हूँ यहाँ पर, ठीक है। दोस्तों अगर आप सी में इसे इंस्टॉल करेंगे तो ठीक रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करूंगा, आपको मैं रिकमेंड करूंगा कि जो भी आपकी सी के अलावा जो भी ड्राइव होगी डी ई एफ वगैरह, ठीक है, तो इसमें आपको इसे इंस्टॉल करिए, ठीक है। कि मतलब क्या होगा दोस्तों, सपोज मान लो इन फ्यूचर या फिर कभी आपका अगर सी अगर करप्ट हो गई या फिर आपका डेटा लॉस हो गया, तो आपका जो जितनी भी आपने फाइल्स वगैरह बनाई है दोस्तों वो सेफ रहेगी, ठीक है। तो इसलिए आप सी के अलावा किसी भी और ड्राइव में आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपको ट्रस्ट है आपके सी के ऊपर तो आप चाहे तो उसमें इंस्टॉल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपको बस करना क्या है दोस्तों, ठीक है, आप यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, आपको क्या करना है, आपका जो भी ड्राइव होगा, ठीक है, अभी मेरे पास ये डी ड्राइव है, ठीक है। तो यहाँ पर उसको क्या करना है, मुझे एक न्यू फोल्डर बनाना है, ठीक है। आप यहाँ पर न्यू फोल्डर बनाएंगे, ठीक है, फोल्डर पर क्लिक करके आप आपको क्या करना है दोस्तों, ये xampp नाम का आपको यहाँ पर फोल्डर बना लेना है, ठीक है। तो xampp नाम का आपको फोल्डर बनाना है, ठीक है। आप यहाँ से भी बना सकते हैं दोस्तों, या फिर आप जब इंस्टॉल करेंगे तब आप वहां पर भी इसे xampp नाम का एक फोल्डर बना सकते हैं, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, आप किसी भी नाम से बना सकते हैं, लेकिन बेहतर रहेगा कि आप xampp नाम का बनाइए या फिर सर्वर नाम का बनाइए या फिर होस्टिंग नाम का बनाइए, ठीक है। मतलब क्या होगा कि आपको आसानी से आप इसे पहचान पाएंगे, ठीक है, क्योंकि आपको आगे जितने भी आपको डेटाबेस वगैरह जो भी लोड करना है, ठीक है, जो भी फाइल्स वगैरह बनानी है आपको सब इसके अंदर बनानी है, ठीक है। तो इसके हम बारे में बात करेंगे।
दोस्तों अभी हमारा सबसे अगला जो ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पर है दोस्तों WordPress, ठीक है। तो हमें ये फाइल्स कहाँ से मिलेगी दोस्तों, आपको ये फाइल कहीं पर मिल सकती है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ऑफिशियल साइट से आप इसे डाउनलोड करेंगे, ठीक है। तो आपको ये WordPress का लेटेस्ट वाला वर्जन आपको यहाँ पर डाउनलोड करना है, ठीक है। तो कैसे डाउनलोड करना है दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने गूगल पर सर्च करना है आपको WordPress डाउनलोड या फिर डाउनलोड WordPress, ठीक है। तो आपको यहाँ पर इस वेबसाइट पर आना है download WordPress dot O R G, ठीक है। दोस्तों ध्यान रखिए WordPress डॉट कॉम और WordPress डॉट ओ आर जी अलग अलग है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर डॉट ओ आर जी से आपको इसे डाउनलोड करना है। तो आप यहाँ पर डॉट डाउनलोड ओ आर जी पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है WordPress डॉट ओ आर जी, ठीक है। यहाँ पर आपको लेटेस्ट वाला ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड WordPress 6.1.1, ठीक है। आप दोस्तों अगर आप ये वीडियो इन फ्यूचर देख रहे हैं तो आपको यहाँ पर हो सकता है कि इसकी आपको यहाँ पर अलग सा वर्जन आएगा, आ जाएगा 7 8 9 वगैरह, ठीक है। क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि इसमें नए नए अपडेट्स वगैरह आते रहते हैं तो वर्जन कोड दोस्तों जो है वो हर बार चेंज होता रहता है, ठीक है। तो हमने इसे डाउनलोड करेंगे। तो दोस्तों 6.1 मैंने यहाँ पर ऑलरेडी डाउनलोड किया है 6.11, ठीक है, ठीक है। तो अभी इसमें मैंने डाउनलोड कर लिया, आप यहाँ पर डाउनलोड करेंगे। अगली फाइल है दोस्तों यहाँ पर xampp, ठीक है। आपको xampp का यहाँ पर डाउनलोड करना है, जो आपका सर्वर होगा लोकल होस्ट होगा, xampp डाउनलोड आपको सर्च करना है। यहाँ पर आपको एक वेबसाइट मिल जाएगी दोस्तों Apache friends dot O R G, ठीक है। यहाँ पर भी आपको ओ आर जी पर क्लिक करना है, इस पर आपको क्लिक करना है दोस्तों। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, ठीक है। आप सबसे लेटेस्ट वाला डाउनलोड कर सकते हैं, इनमें से अगर आप कोई भी डाउनलोड करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आप, आप, आपका जो सर्वर है दोस्तों काम करेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर सबसे ऊपर जो है दोस्तों उसको हम डाउनलोड करेंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पर डाउनलोड करना है दोस्तों। ध्यान रखिए आपको इन दोनों को भी जो लिंक है दोस्तों मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों ये हुआ है हमारे यहाँ पर पीएचपी फाइल रन करने के लिए, ठीक है। क्योंकि दोस्तों क्या है ना कि xampp ही क्यों चूज किया हमने, क्योंकि दोस्तों पीएचपी फाइल को सिर्फ xampp ही रन कर सकता है, ठीक है। और जो दोस्तों हमारा जो WordPress है दोस्तों वो पीएचपी में ही काम करता है, तो इसलिए हम यहाँ पर xampp को डाउनलोड करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर होएगा दोस्तों हमारा WordPress, हमने दोनों फाइल को डाउनलोड कर लिया है। यहाँ पर देखिए WordPress को डाउनलोड किया है और xampp को भी डाउनलोड किया है, ठीक है। दोस्तों हम सबसे पहले यहाँ पर क्या करेंगे, xampp को इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर इसे डबल क्लिक करके हम इसे रन करेंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पर येस कर देना है जैसे हम यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। हमने यहाँ पर येस किया दोस्तों। अभी दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर शुरू में क्या करना है दोस्तों, जब भी आपके सामने यहाँ पर ऐसा कुछ एरर आएगा, ठीक है, तो आपको घबराने का नहीं है, आपको बस यहाँ पर ओके कर देना है। जैसे आप दोस्तों ओके करेंगे यहाँ पर आएगा सेटअप xampp, ठीक है। हमें यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है, आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, सिर्फ से नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। दोस्तों देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिकली यहाँ पर फोल्डर क्रिएट हुआ है xampp, लेकिन दोस्तों हमने जो क्रिएट किया था डी ड्राइव में वो हमें यहाँ पर मैन्युअली सेलेक्ट करना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पर ऑटोमेटिक क्यों आया, क्योंकि ये डायरेक्टली इंस्टॉल जो दोस्तों ये सी में हो रहा है, ठीक है। हमें सी में नहीं करना है, क्योंकि हमें क्या है, हमारा सी पर सी के ऊपर भरोसा नहीं है, ये हमें कभी भी धोखा दे सकता है, कभी भी करप्ट हो सकता है, ठीक है। सपोज ऐसा मान लो दोस्तों, तो आपको बेहतर रहेगा कि आप किसी और ड्राइव में से सेव कीजिए, ठीक है। दोस्तों हम क्या करेंगे, डी ड्राइव में जाएंगे, यहाँ पर ओके करेंगे, यहाँ पर दोस्तों हमें xampp नाम का फोल्डर बनाना है, ठीक है। तो आप यहाँ पर ऐसा xampp लिख सकते हैं, ठीक है। डी में आप ऑटोमेटिक xampp नाम का फोल्डर जो दोस्तों ये सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। या फिर आपको अगर आपने ऑलरेडी यहाँ पर क्रिएट किया है तो आप क्या करेंगे, इस पर जाएंगे, आपने यहाँ पर देखिए, यहाँ पर xampp नाम का हमने फोल्डर बनाया था, ठीक है, हम इसे सिलेक्ट करेंगे। अभी हमें यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। देखिए अभी यहाँ पर इंग्लिश आएगा, हमें यहाँ पर इंग्लिश ही रहने देना है, ठीक है। हम नेक्स्ट करेंगे, सेटअप इज नाउ रेडी, हमें यहाँ पर बस नेक्स्ट पर क्लिक करना है। देखिए अभी यहाँ पर आपकी जो फाइल है दोस्तों वो इंस्टॉलिंग यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। आपको यहाँ पर थोड़ा एक दो मिनट का समय लग सकता है। अभी दोस्तों ये डिपेंड है कि आपका जो लैपटॉप है, आपकी जो कंप्यूटर की स्पीड है उसी पर डिपेंड है, ठीक है। बेहतर रहेगा कि आप इसे इसके लिए आप एस एस डी वगैरह यूज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपने सी में एस एस डी डाल दी है तो आप उसमें भी इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको फिर से यहाँ पर यहाँ पर दोहराना चाहूंगा, आप जो है आपका जो xampp फाइल है दोस्तों, ठीक है, जो आपका जो Localhost सर्विंग रहने, सर्विस रहने वाली है दोस्तों, आपको क्या करना है, एक डी ड्राइव में, मतलब सी के अलावा आप किसी भी ड्राइव में आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं, ए बी या फिर जो भी आपकी कोई डी होगी, ई होगी, एफ होगी, ठीक है, इसमें आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों ध्यान रखिए आपको यहाँ पर कोई भी एक्सटर्नल यहाँ पर एक्स्ट्रा एक्सटर्नल ड्राइव नहीं लगानी है, या फिर आपको एक्सटर्नल कोई पेन ड्राइव वगैरह इसमें इंस्टॉल नहीं करना है, ठीक है। आपके अंदर, आपके सिस्टम के अंदर जो भी आपकी ड्राइव होगी ई एफ जी वगैरह, ठीक है, तो उसी के अंदर आपको इसे इंस्टॉल कर देना है, ठीक है। सो दोस्तों अभी यहाँ पर थोड़ा टाइम लगेगा। ओके दोस्तों अभी यहाँ पर ये इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। आप यहाँ पर पूरी जो प्रोसेस है दोस्तों यहाँ पर लोड हो चुकी है। अब हम यहाँ पर आपके सामने यहाँ पर कुछ ऑप्शन आएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं आप, इसे आपको घबराना नहीं है, आपको यहाँ पर परमिशन मांग रहा है, ठीक है, पब्लिक नेटवर्क प्राइवेट नेटवर्क, ठीक है। आपके यहाँ पर पब्लिक पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर अलाउ कर देना है, ठीक है। अलाउ का मतलब ये दोस्तों, जब आप आपके मोबाइल में आप कोई ऐप इंस्टॉल करते हो तो आपको यहाँ पर परमिशन मांगता है एस एस, और यहाँ पर आप बिना पढ़े उसे एस कर देते हो, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ पर एस कर देना है, ठीक है, यहाँ पर आपको अलाउ एक्सेस कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर अलाउ एक्सेस करेंगे दोस्तों, आपके सामने do you want to start control panel now, ठीक है, कंट्रोल पैनल यानी कि सी पैनल xampp, ठीक है। दोस्तों आपने देखा होगा सीपी पैनल होता है अपने होस्टिंग के लिए, तो ये कंट्रोल पैनल है, सीपी यानी कि कंट्रोल पैनल, ठीक है। तो इसे आप अभी यहाँ पर हमें फिनिश कर देना है और इसे लॉन्च कर देना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर देखिए ध्यान रखिए, आपको यहाँ पर इसे फिनिश कर देना है। जैसे हमने दोस्तों यहाँ पर फिनिश कर दिया, आपके सामने जो दोस्तों वो ये फाइल देखिए दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं ये रन होना स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पर शुरू हो चुकी है, तो थोड़ा आप इसे साइड में रखिए, ठीक है। और दोस्तों ये भी WordPress फाइल है दोस्तों आप, ठीक है, या जो जो आप यहाँ पर WordPress फाइल दिख रही है दोस्तों, इसे आपको कॉपी कर देना है, ठीक है। और जो आपने दोस्तों xampp नाम का जो फाइल बनाई है, ठीक है, डी ड्राइव में, ठीक है, आपको यहाँ पर आ जाना है, ठीक है। xampp नाम की फाइल कौन सी दोस्तों, देखिए यहाँ पर ये xampp नाम की हमने यहाँ पर फाइल बनानी है, ठीक है। इसको आपको ओपन करना है। ओपन करने में दोस्तों आपको यहाँ पर सबसे पहले देखिए यहाँ पर एक आपको एक फोल्डर ढूंढना है, H T docs, H T docs, H T D O C S docs, dot नहीं दोस्तों डॉक्स, ठीक है, आपके यहाँ पर मिल जाएगा ऊपर एच टी डॉक्स, ठीक है। इसे आपको ओपन कर देना है। इसको आपने दोस्तों ओपन कर दिया, जो आपने यहाँ पर ऊपर के जो WordPress के, ठीक है, आपको ये जो फाइल आपने कॉपी की यहाँ से, ठीक है, तो दोस्तों ये आपको यहाँ पर यहाँ पर पेस्ट कर देनी है, ठीक है। तो हम इसे पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो हमने दोस्तों यहाँ पर अभी पेस्ट कर दिया है, ठीक है, xampp के अंदर, ठीक है। अब दोस्तों सबसे पहला जो सबसे जरूरी काम है दोस्तों, आप यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपने यहाँ पर xampp रन किया है दोस्तों, यहाँ पर आपको दो परमिशन यहाँ पर स्टार्ट करनी है। कौन सी कौन सी देखिए दोस्तों, अपाचे और माइस्क्यूएल, ठीक है। अपाचे को आपके यहाँ पर स्टार्ट कर देना है, जब तक ये ग्रीन नहीं हो जाता तब तक आपको रुकना है, ठीक है। अरे माई माई ठीक है, अब इसको भी स्टार्ट कर देना आपको, ठीक है। दोनों ग्रीन हो चुका है दोस्तों, अब फिर से आपको यहाँ पर परमिशन देनी है, ठीक है, इसे हम अलाउ एक्सेस कर देंगे। यहाँ पर दोस्तों हमने अलाउ कर दिया। दोस्तों ध्यान रखिए, जब तक आप आपके सिस्टम में जब तक आप यहाँ पर फाइल क्रिएट करते रहेंगे, ठीक है, या फिर जब तक आप यहाँ पर वेबसाइट पर काम करते रहेंगे तब तक आपको इसे ओपन करके रख देना है। इसे आप यहाँ पर मिनिमाइज करके रख सकते हैं, ठीक है। दोस्तों अगर आप इसे आप क्लोज करेंगे तो आपका जो अंदर को जो डेटाबेस है दोस्तों वो काम नहीं करेगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर इसे ओपन करके रख देना है, ठीक है। तो इसे हम मिनिमाइज कर देंगे। हमारा काम क्या है दोस्तों यहाँ पर स्टार्ट करना, ठीक है। अपाचे को और माइस्क्यूएल को हमने यहाँ पर परमिशन दे दिया है, इसे हमने इंस्टॉल कर दिया है, ठीक है। अभी इसमें हमने यस कर दिया, ठीक है। अभी दोस्तों हमने इस फाइल को कॉपी किया, ठीक है, और हम आ चुके हैं दोस्तों यहाँ पर, ठीक है। कहाँ पर आ चुके हैं हम, xampp फोल्डर को हमने ओपन किया डी ड्राइव में, ठीक है। यहाँ पर हमने इसे ओपन कर लिया और इसके अंदर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर एच टी डॉक्स, ठीक है, एच टी डॉक्स के अंदर हम आ चुके हैं यहाँ पर और WordPress को हमने यहाँ पर पेस्ट कर दिया, ठीक है। अभी दोस्तों यहाँ तक आ गया आपका प्रोसेस। अभी दोस्तों मेन प्रोसेस है दोस्तों अभी यहाँ से शुरू होने वाला है, ठीक है। अभी आपको यहाँ पर एक बात ध्यान में रखनी दोस्तों, ठीक है, आपने जो यहाँ पर फोल्डर कॉपी यहाँ पर पेस्ट किया WordPress 6.1.1, ठीक है, तो आपको क्या करना है दोस्तों अभी, ठीक है, जो अभी ये जिप में है, ठीक है, तो आपको यहाँ पर अनजिप करना है और फोल्डर के फॉर्म में इसे आपको लाना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों यहाँ पर, ठीक है, तो हम इसे यहाँ पर एक्सट्रैक्ट हेयर करेंगे, ठीक है। तो हमने इसे एक्सट्रैक्ट कर दिया, ठीक है। अब ये क्या किया दोस्तों, हमने यहाँ पर ये जो जिप फाइल थी इसे हमें अनजिप किया और अनजिप करके दोस्तों इसका इस, इस फोल्डर का नाम क्या आ गया, WordPress, ठीक है। तो दोस्तों अभी यहाँ पर ध्यान रखना है आपको, ये जो WordPress नाम का जो फाइल था आपने, ठीक है, तो ये अभी ये जो जिप है दोस्तों आपको इसे बिल्कुल भी डिलीट नहीं करना है, जैसा ही वैसे आपको रहने देना है, ठीक है। आपके में इससे अभी क्या क्या होने वाला है मैं आपको यहाँ पर आगे बढ़ाता हूँ, ठीक है। आपने इसे अभी अनजिप किया तो यहाँ पर आ गया WordPress नाम का फाइल, ठीक है। तो दोस्तों ये जो WordPress फाइल है दोस्तों, ठीक है, इसका आपको नाम चेंज कर देना है और यहाँ पर दोस्तों आपकी इसका नाम क्या चेंज, या अभी आपको इसका नाम क्या रखना है, ठीक है, वो भी आपको यहाँ पर मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो इसका आपको यहाँ पर, ठीक है, इसका आपको रीनेम कर देना है, ओके, ठीक है। दोस्तों आपकी आपका जो प्रोजेक्ट रहेगा, ठीक है, आपकी जो आपको ब्लॉग बनाना है, जो आपको वेबसाइट बनानी है, ठीक है, तो वो उस, उसका आपको यहाँ पर फोल्डर बना, उस, इस फोल्डर का नाम आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। तो मैं पर, ठीक है, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ दोस्तों यहाँ पर, ठीक है, इसका आपको जो भी आपका फोल्डर है, ठीक है, वो आपके यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ एमबीए, ठीक है। तो दोस्तों अभी मैंने इसके एमबीए डाल दिया क्योंकि क्योंकि मुझे एमबीए के नाम से एक वेबसाइट बनानी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, इसे एंटर कर देता हूँ, ठीक है, ठीक है। अभी दोस्तों यहाँ पर क्या किया हमने, ठीक है, सपोज मान लो आपको ये आपका फाइल रेडी हो गई, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ए टू टॉक, ठीक है, ए टू टॉक नाम से मैंने ऑलरेडी यहाँ पर एक वेबसाइट बनाई हुई है, ठीक है, ब्लॉग में आपको आगे दिखाऊंगा, ठीक है। तो ये इस प्रकार आपके हमने क्या किया यहाँ पर एमबीए दिया, ठीक है। हमने क्या किया, इसको इसको हमने अनजिप किया, अनजिप को जो हमारे पास जो WordPress की फाइल आई थी उसका नाम हमने चेंज कर दिया और नाम क्या डाल दिया, जो आपको प्रोजेक्ट बनाना है, जो आपको वेबसाइट या जो आपको ब्लॉग बनाना है उसका हमने यहाँ पर नाम डाल देना है, ठीक है। हम यहाँ पर डाल दिया एमबीए, ठीक है। तो अभी आपको दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको जिप का फाइल बिल्कुल बिल्कुल आपको यहाँ पर डिलीट नहीं करना है, जैसा ही वैसे आपको रहने देना है, ठीक है। तो ये जो एमबीए नाम का फाइल है दोस्तों, ठीक है, तो अभी इसको आपको आपको यहाँ पर क्या करना है, इसे डेटाबेस में इसको आपको रन बनाना है, ठीक है, रन करना है, ठीक है। तो क्या करेंगे हम यहाँ पर, सबसे पहले हम जाएंगे यहाँ पर ब्राउजर पर, ठीक है, हम यहाँ पर आ चुके हैं ब्राउजर पर, ठीक है। तो इस फाइल को हमने डाउनलोड कर लिया था पहले, ठीक है, अभी हम यहाँ पर आ चुके हैं। दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको Localhost, ठीक है, अभी ये जो हमने ओपन करके रखा था इसको हमने ऐसा ही रख देना है, ठीक है, ओपन, इसको आपको बिल्कुल भी क्लोज नहीं करना है और इसको भी आपको डिलीट नहीं करना है, ठीक है। हम यहाँ पर ब्राउजर पर ओपन करेंगे, ठीक है, किसी भी ब्राउजर को आप यहाँ पर ओपन कर सकते हैं, गूगल क्रोम को आप यहाँ पर ओपन करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम डालेंगे Localhost, ठीक है, localhost slash P H P P H P my admin, ठीक है, हम यहाँ पर डाल देंगे और इसे हम यहाँ पर एंटर कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इसका मतलब अभी ये वो ये हो चुका है दोस्तों, ठीक है, आपका जो डेटाबेस है, ठीक है, जो xampp फाइल है, ठीक है, अभी यहाँ पर पूरी तरह से सी पैनल यानी कि कंट्रोल पैनल जो दोस्तों पूरी तरह से यहाँ पर काम कर रहा है, ठीक है। दोस्तों मैंने जैसे आपको यहाँ पर पहले बताया, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं ए टू टॉक नाम से मैंने यहाँ पर एक डेटाबेस बनाया था, ठीक है, ए टू टॉक, ठीक है, यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं, देख रहे होंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर मैंने ऑलरेडी यहाँ पर बनाया हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों हमें यहाँ पर क्या करना है, अभी नया यहाँ पर हमें डेटाबेस बना लेना है, ठीक है। तो ए टू टॉक हमने यहाँ पर पहले बनाया था, अभी हमें बनाना है दोस्तों यहाँ पर एमबीए नाम से, ठीक है, जो हमने एमबीए नाम का फाइल बनाई थी, हमें यहाँ पर एमबीए नाम का डेटाबेस बनाना है, ठीक है। तो मैं क्या करूँ दोस्तों, यहाँ पर डेटाबेस का नाम डालूंगा, ठीक है, एमबीए, ठीक है, आप जो चाहिए यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है, बस आपको सेम डाल देना है। जो आपने यहाँ पर फोल्डर बनाया था, जिस नाम से आपने यहाँ पर फोल्डर बनाया, ठीक है, उसी नाम से आपको यहाँ पर जो डेटाबेस है आपको यहाँ पर बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एमबीए डाल देता हूँ, एमबीए मैंने यहाँ पर डाल दिया दोस्तों। अब मैं यहाँ पर क्रिएट पर क्लिक करूंगा, ठीक है। अभी यहाँ पर मैंने क्रिएट किया और फिनिश, ठीक है। देखिए हमारा ये था यहाँ पर ए टू टॉक, ये हो गया हमारा एमबीए, ठीक है। तो आपको यहाँ पर दोस्तों कुछ नहीं करना अभी, आपको यहाँ पर इसे चाहिए तो आप इसे क्लोज कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ठीक है, पीएचपी का काम क्या होता है दोस्तों, बस डेटाबेस क्रिएट करना, ठीक है। और ये जो काम होता है दोस्तों इसका, ये हमारा होस्टिंग प्रोवाइड करना होता है, ठीक है। जो हमारे सर्वर में जो भी हमें होस्टिंग लगती है ये हमें प्रोवाइड करता है, इसे आपको क्लोज नहीं करना है, इसे ओपन करके रखना है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों हमें आप शुरू में हमने क्या किया था, WordPress को हमने यहाँ पर अनजिप किया, अनजिप का जो फाइल हुआ था WordPress नाम से, उसको हमें हमारा हमारा जो प्रोजेक्ट है उसका नाम हमें यहाँ पर डाल दिया एमबीए, ठीक है। फिर हम क्या किया यहाँ पर local localhost slash P H P sorry P H P my admin पर हम गए, वहां पर हमने क्या किया, डेटाबेस क्रिएट किया, ठीक है। आप किस प्रकार डेटाबेस क्रिएट कर सकते हैं, न्यू पर आपको आना है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको डेटाबेस का नाम डालना है, फिर से आपको क्रिएट करना है, ठीक है। वन बाय वन आपको यही रिपीट रिपीट करते रहना है, ठीक है, जब तक आप अलग अलग फाइल बनाएंगे तब तक, ठीक है। हमने यहाँ पर डाल दिया हमारा दोस्तों, अब इसका काम हमें हो चुका है, ठीक है। अभी हमें क्या करना है दोस्तों, हमारा जो ब्लॉग है दोस्तों हमें उसे रन करना है, ठीक है। एमबीए को हमें रन करना है, ठीक है। एमबीए को हमें यहाँ पर ओपन करना है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, Localhost, फिर से हम यहाँ पर डालेंगे Localhost स्लैश, ठीक है, आपका जो प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट है, ठीक है, जो आपका नाम है यहाँ पर, ठीक है, एमबीए, ठीक है, जो जिस नाम से हमने यहाँ पर डेटाबेस क्रिएट किया वो आपको यहाँ पर डाल देना है, स्लैश, ठीक है। इसको हम हटाएंगे, यहाँ पर डाल देंगे हम एमबीए, ठीक है, एमबीए डाल दिया, हम यहाँ पर एंटर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों अभी यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर हमारा जो असली प्रोसेस दोस्तों अभी यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है, ठीक है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमने यहाँ पर एमबीए नाम से बनाया था डेटाबेस, वही आपको यहाँ पर लोकल स्लैश एमबीए आपको डाल देना है, ये ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर WordPress के आपको यहाँ पर लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आप अंग्रेजी सिलेक्ट करिए, ठीक है, या फिर हिंदी मराठी कुछ करिए, इस चक्कर में आप मत पड़िए, इंग्लिश यहाँ पर रहने दीजिए, इंग्लिश करेंगे हम यहाँ पर और कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर हमने कंटिन्यू पर कर दिया है। अभी हम यहाँ पर यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं शुरू में यहाँ पर हमें यहाँ पर पांच टास्क यहाँ पर परफॉर्म करने हैं, ठीक है। डेटाबेस नेम, ठीक है, डेटाबेस नेम कौन सा डालेंगे दोस्तों, जो जिस नाम से हमें यहाँ पर डेटाबेस बनाया वही हम नाम डालेंगे यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर हम डेटाबेस का नाम क्या डालेंगे, जो हमने फोल्डर बनाया था वही हम यहाँ पर नाम डालेंगे, ठीक है। आपको यहाँ पर एक ही नाम से सब कुछ परफॉर्म करना है, ठीक है। हम यहाँ पर डाल दिया, डेटाबेस का नाम डालेंगे, डेटाबेस का यूजर नेम हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। अब हमें यहाँ पर नेक्स्ट गो पर क्लिक करना है। हम नेक्स्ट गो पर यहाँ पर आ चुके हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर आपका डेटाबेस का नाम रहेगा, डेटाबेस का हमारा नाम क्या रहेगा दोस्तों, हमने एमबीए डाला था, हम यहाँ पर एमबीए डाल देंगे, ठीक है। आप यहाँ पर स्मॉल कैपिटल कोई भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर एक बात ध्यान में रखना है, ठीक है। यूजर नेम आपको यहाँ पर क्या डालना है दोस्तों, रूट, ठीक है, रूट हमें यहाँ पर यूजर नेम डाल देना है, ठीक है। और पासवर्ड दोस्तों यहाँ पर आपको नहीं डालना है, ठीक है, ये आपको ब्लैंक रखना है। बस आपको यहाँ पर यूजर नेम जो दोस्तों यहाँ पर देखिए, यूजर नेम आपको अगले आगे भी ऑप्शन में डालना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर जब सॉरी जब आप WordPress को ओपन करेंगे तब आपको यहाँ पर रूट डाल देना है, ठीक है, और ऊपर आपका डेटाबेस का नाम आपको यहाँ पर डाल देना है। तो हमने यहाँ पर यूजर नेम का नाम डाल दिया रूट, ठीक है। नीचे हमें दोस्तों देखिए यहाँ पर जो डेटाबेस का जो हमारा LOCALHOST है, ठीक है, इसे हमें ऐसा ही रहने देना है, ठीक है। और जो टेबल प्रीफिक्स है दोस्तों यहाँ पर डब्ल्यू पी है, ठीक है, यही आपको यहाँ पर रख, रख देना है, ठीक है। आपको यहाँ पर कोई चेंज नहीं करना है, बस आपको यहाँ पर डेटाबेस का नाम डालना है जो आपने यहाँ पर डेटाबेस बनाया था एमबीए नाम से। उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पर क्या करना है, यूजर नेम जो दोस्तों हमें यहाँ पर रूट डालना है, ठीक है। रूट का मतलब दोस्तों ये होता है कि ये लोकल होस्टिंग है, ठीक है। अगर आप यहाँ पर अगर WordPress से आप अगर होस्टिंग बाय करेंगे प्लान, तो वहाँ पर आपको ऐसा कुछ देखने की जरूरत नहीं है, वहाँ पर आपको ऑटोमेटिकली यूजर नेम डेटाबेस वगैरह क्रिएट हो जाता है, ठीक है। लेकिन जब आप यहाँ पर LOCALHOST यानी कि लोकल मशीन में जब आप इसे रन करते हैं तो आपको यहाँ पर रूट का आवश्यकता पड़ती है और यूजर नेम आपको रूट ही रखना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम यहाँ पर सबमिट करेंगे, हमने यहाँ पर तो सबमिट कर दिया है। अब हमारा सब कुछ यहाँ पर ठीक ठाक रहा है, तो हम यहाँ पर रन दी इंस्टॉलेशन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आप ये देखिए असली मजा अभी स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको साइट का टाइटल डाल देना है, ठीक है। दोस्तों साइट का टाइटल कौन सा होता है, देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, आपको ऊपर यहाँ पर टाइटल आएगा डाउनलोड WordPress, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या आ चुका है, डाउनलोड xampp, ठीक है। यहाँ पर क्या आ चुका है, LOCALHOST, ठीक है। तो ये टाइटल आपको यहाँ पर डाल देना है। तो हम टाइटल क्या डालेंगे दोस्तों यहाँ पर एमबीए, ठीक है। जो आपका वेबसाइट है उसका नाम आपको, जो आपका डेटाबेस है, ठीक है, उसी का नाम आपको यहाँ पर एमबीए डाल देना है। दोस्तों यहाँ पर अभी यूजर नेम आपको डाल देना है, तो यूजर नेम दोस्तों आप यहाँ पर कुछ भी डाल सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर यूजर नेम क्या डालेंगे दोस्तों, ठीक है, आप यहाँ पर डाल सकते हैं अपने हिसाब से, आप यहाँ पर आ, कोई भी आप यहाँ पर यूजर नेम डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ M B A at the rate admin, ठीक है। आप यहाँ पर दोस्तों ध्यान रखिए, आपको यहाँ पर कुछ भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर नीचे देख दे, दे दिया है किस प्रकार से आप आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। तो आप यहाँ पर M B at the rate admin, ठीक है। तो ये दोस्तों मैंने यहाँ पर डाल दिया है मैंने यहाँ पर, ठीक है। अगर आप यहाँ पर मल्टीपल डेटाबेस क्रिएट करेंगे तो उसका भी आप यहाँ पर नाम डालेंगे एट द रेट एडमिन डालेंगे, ठीक है। ये आपको डालना कंपलसरी है, ठीक है। डेटाबेस का नाम दे देंगे हम यहाँ पर साइट टाइटल, यहाँ पर यूजर नेम डाल दिया। दोस्तों यहाँ पर आप पासवर्ड कुछ भी डाल सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर कुछ भी पासवर्ड डाल सकते हैं, बस आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। यहाँ पर आपको यूजर नेम और पासवर्ड की जरूरत पड़ेगी और कंफ्यूज मत होइए दोस्तों, इसको आप बाद में बाद में आप सी पैनल में जाकर अंदर जाकर आप इसे आप चेंज कर सकते हैं आसानी से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप यहाँ पर जो चाहिए वो पासवर्ड आप यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ एम बी ए, ठीक है, ठीक है, यहाँ पर मैंने डाल दिया। यहाँ पर वीक पासवर्ड है लेकिन ठीक है हमें चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कंफर्म पासवर्ड, ठीक है, आप यहाँ पर हम कंफर्म पर क्लिक करेंगे क्योंकि हमने यहाँ पर वीक डाल दिया, ठीक है। दोस्तों आपको यहाँ पर ईमेल आईडी डाल देना है। आप दोस्तों यहाँ पर कोई भी ईमेल आईडी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि इसका आपको कोई काम आने वाला नहीं है, ठीक है। तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं M B A at the rate Gmail dot com, ठीक है। आप यहाँ पर कोई भी डाल सकते हैं। अगर आप यहाँ पर अपना ओरिजिनल डालेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
दोस्तों अब यहाँ पर सबसे पहला जो मेन फंडा होता है दोस्तों, बहुत सारे लोग गलती क्या कर देते हैं, सर्च इंजिन विजिबिलिटी यहाँ पर आपको टिक कर देते हैं। टिक का मतलब दोस्तों या ऐसा यहाँ पर पॉजिटिव नहीं होता दोस्तों, यहाँ पर निगेटिव होता है, ठीक है। टिक करेंगे तो इसका मतलब ये है कि दोस्तों आप यहाँ पर प्राइवेट वेबसाइट बना रहे हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर प्राइवेट नहीं बनानी दोस्तों, आपको यहाँ पर क्रिएट करना है, ठीक है। आपको ऐसे आपको रन करना है, ठीक है। अगर आप यहाँ पर टिक करेंगे तो क्या होगा कि गूगल का जो सर्च इंजन है दोस्तों इसको प्राइवेट करेगा और यहाँ पर आपकी कोई फाइल रन नहीं होगी, ठीक है। तो इसलिए आपको यहाँ पर इसे अनटिक रख देना है, जैसा है वैसा ही आपको रख देना है। हमने यहाँ पर क्या किया दोस्तों, साइट का नाम डाल दिया, जो हमारा डेटाबेस है उसी का हमने नाम डाल दिया। यहाँ पर यूजर नेम हमने सेलेक्ट किया M B at the rate admin, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पर पासवर्ड डाल दिया M B hashtag one four three, ठीक है। तो ऐसा हमने डाल दिया, इसे कंफर्म किया हमने क्योंकि पासवर्ड वीक था इसलिए हमने कंफर्म किया। अगर आप यहाँ पर स्ट्रॉन्ग डालेंगे तो आपको यहाँ पर कंफर्म का ऑप्शन नहीं आएगा। फिर आप यहाँ पर जो चाहे वो आपका ईमेल आईडी आप यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हमें दोस्तों आप ये लास्ट वाला प्रोसेस दोस्तों यहाँ पर install WordPress पर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने install WordPress पर क्लिक किया। आप यहाँ थोड़ा सा दो तीन से दो तीन, ठीक है, आप यहाँ पर अभी थोड़ा टाइम लग सकता है, जो आपकी जो सिस्टम पर डिपेंड है कि आपका सिस्टम किस प्रकार से इसे परफॉर्म कर देता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर install WordPress पर क्लिक किया, हमें हमें थोड़ा वेट करना है, ठीक है। आप चाहे तो इस पासवर्ड को सेव करके रख सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पर डाल दिया है सक्सेस, ठीक है। अब ये देखिए आपका यूजर नेम यहाँ पर आ चुका है, पासवर्ड जो आपने चूज किया यहाँ पर वो आ चुका है, ठीक है। अभी आपके यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। आपका यहाँ पर प्रोसेस हो चुका है, अभी आपको यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। आप यहाँ पर लॉगिन पर आ चुके हैं, आपने यहाँ पर पासवर्ड वगैरह सेव कर दिया, हम डायरेक्टली ऐसे लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। अब आपको दोस्तों आपको यहाँ पर फिर से आ जाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर localhost, okay, localhost slash M B A, इसे हम यहाँ पर एंटर करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर यहाँ पर जो दोस्तों आपकी वेबसाइट जो है रन हो जाएगी, ठीक है। तो आपकी जो वेबसाइट है दोस्तों दोस्तों इस प्रकार से आपके सामने इस पर ओपन हो जाएगी, ठीक है। M B A power by WordPress, ठीक है। तो ये जो दोस्तों आपकी वेबसाइट है यहाँ पर रन हो जाएगी, ठीक है। Localhost slash M B A, ठीक है। शुरू में आपके यहाँ पर M B A W P admin, ठीक है। तो आपके यहाँ पर जब आप ये, ठीक है, ये हो गया दोस्तों आपका डैशबोर्ड, ये हो गया आपकी वेबसाइट, ठीक है। आप इस प्रकार आपकी वेबसाइट यहाँ पर दिखेगी, ठीक है। हमें अभी इस बाद में इसे डिजाइन कर देना है, ठीक है। तो हम इसे क्लोज कर देते हैं। अभी हम आप इसे हमारा जो डैशबोर्ड बनाया दोस्तों इसे हमें लॉगिन करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर देता हूँ। जो आपने यूजर नेम पासवर्ड सेलेक्ट किया उसी को हम यहाँ पर डाल देंगे, ठीक है। शुरू में आपने जो क्रिएट किया था उसी को आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों इस प्रकार आपके सामने जो दोस्तों आपका जो डैशबोर्ड है दोस्तों, ठीक है, WordPress का, वो यहाँ पर ओपन हो चुका है। देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं localhost slash W P admin, ठीक है। तो डब्ल्यू पी एडमिन इसका मतलब दोस्तों ये होता है कि आपका जो डैशबोर्ड है दोस्तों इस प्रकार यहाँ पर ओपन हो चुका है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आपके सामने ये डैशबोर्ड ओपन हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार आप यहाँ पर आ चुके हैं। तो दोस्तों अभी इस पर हम थीम वगैरह कैसे इंस्टॉल करेंगे वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि ये जो वीडियो दोस्तों ये बहुत ही लंबा हो चुका है, ठीक है। तो अगला जो इसका जो सेकंड पार्ट रहेगा दोस्तों उसमें मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। अभी यहाँ पर हमने क्या किया, बस डैशबोर्ड तक हम पहुंचे, यहाँ पर डैशबोर्ड तक हम आज आ चुके हैं और हमारी जो वेबसाइट है देखो इस प्रकार अभी दिखेगी, ठीक है। Localhost slash M B A डाल दिया हमने यहाँ पर, ठीक है।
तो इस प्रकार से हमारी वेबसाइट यहाँ पर रेडी हो चुकी है, ठीक है। अभी हम इसमें चेंज कर देना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर डैशबोर्ड तक यहाँ पर आ चुके हैं। अभी हम अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार आपको इसमें प्लग इंस्टॉल करनी है, किस प्रकार आपको यहाँ पर अभी आपका जो थीम है, ठीक है, इस प्रकार आप यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे, वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। तो इस प्रकार आप यहाँ पर आ सकते हैं, ठीक है, यहाँ तक आप प्रोसेस कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों हो सके तो आप अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए, ठीक है, क्योंकि बहुत ही जल्द इस पर अभी सीरीज आने वाली है, ठीक है, लोकल होस्ट की, ठीक है, किस प्रकार आप यहाँ पर WordPress आप किस प्रकार सीखेंगे उस इस पर आने वाला है, ठीक है। सो आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले इस वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।